एज रेसलमेनिया जीत के तीन चॉइसेस ले चुका है। सबसे पहले ड्रू मैकिंटायर, फिर रोमन रेंस, उसके बाद अब नई चॉइस भी आ गई है Finn Balor. आज NXT पर भी एज की अपीयरेंस हो चुकी है। एंड गाइस मुझे ये बताओ, कौन बोल रहा था कि एज पार्ट टाइमर है? नहीं, रॉयल रंबल में लड़ा पहले, सबसे पहले, ठीक है, उसके बाद रो पर भी लड़ा, मैच लड़ा, मैं ये नहीं बोल रहा अपीयरेंस, मैच लड़ा, उसके साथ साथ NXT पर भी आ रहा है, हफ्ते में तीन तीन बार आ रहा है भाई। अब तो स्मैकडाउन के भी रूमर्स आने लगे कि उस पर भी आने वाला है। सो यस, कुछ लोग खुश नहीं थे एज के जीतने के ऊपर, वो चाहते रहे कोई सुपरस्टार जो नया नया बना है उसको जिताया जाए तो डब्ल्यू डब्ल्यू अच्छी हो जाएगी। लेकिन गाइज मेरी बात सुनो, एज का एक अच्छा टाइम था यार ये, मतलब जो हो सकती है चीज़ जो अच्छी हो सकती है रेसलमेनिया के लिए, उसके साथ डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए। पहले ही डब्ल्यू डब्ल्यू की बज रही है, मतलब नीचे जा रही है वो company. So Edge part time नहीं कर रहा वो कि अच्छा है डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए, तो जो हुआ अच्छा हुआ। सो यस, मैं आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ एज ने चूज कर लिया है बैलर को या फिर रोमन को या फिर ड्रू को। भाई ये क्या हो रहा है, इतना कंफ्यूजन क्यों है और क्या कहना चाहता था आज Edge NXT पर आके, आपको बताऊंगा सबका सब। आपका एक काम आपको पता है, सब्सक्राइब मार देना चैनल को अगर आप भी मेरी तरह रेसलिंग के फैन हैं, और लाइक तो आप मार ही देते हो। एंड गाइस नोटिफिकेशन बेल जरूर ऑन कर लेना। My name is Sohail, let's go for the video, bye bye. ऐसे टाइम में एज का मिलना डब्ल्यू डब्ल्यू को सबसे बड़ी चीज़ है, वो भी पार्ट टाइम नहीं कर रहा। हम गोल्डबर्ग सोचते हैं कि गोल्डबर्ग तो भाई पार्ट टाइम करता है, वो भी ऐसा जीत जाता तो तो तू बड़ा बोलता, भाई फर्क देखो दोनों में कितना है। और अगर गोल्डबर्ग होता भी, उसने सीधा अब रेसलमेनिया में मैच लड़ना था, एज तो रोज आ रहा है। उसके साथ साथ guys Roman Reigns, Drew McIntyre पूरी ट्राई कर रहे हैं डब्ल्यू डब्ल्यू को ऊपर लाने की। एज एक बहुत ही अच्छा एक साधन हो जाएगा, कैटलिस्ट हो जाएगा डब्ल्यू डब्ल्यू को ऊपर लाने में फिर से। सो Edge NXT में क्यों आया? पहला रीजन तो ये है कि बैलर को चैलेंज करने आया, लेकिन ये रीजन इतना वो नहीं है भाई, रेटिंग्स के लिए आया है Edge NXT में। एज ने बैलर और पीट ड्यून को बोला कि मैं तुम्हारा मैच देखूंगा, ध्यान से देखूंगा, जो जीता मैं उस पर नजर भी रखूंगा, क्या मैं उसको रेसलमेनिया में चैलेंज करूंगा। एंड गाइस डब्ल्यू डब्ल्यू और भी ज्यादा कंफ्यूजन क्रिएट कर रही है। पहले रोमन और ड्रू तो थे ही, अब Finn Balor भी आ चुके हैं। और पीट ड्यून को एज ने बोला कि तू वो है जो मैं शुरू शुरू में आया था, तू वैसा मुझे तेरे से देख के फीलिंग आती है। सो गाइस सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि एज बहुत कम चांसेस है कि Finn Balor के साथ लड़ने वाला है। मैं आपको बताता हूं एज क्यों आया। मेन रीजन ये था कि रेटिंग्स के लिए। आपको पता है NXT versus AEW होता है, मतलब सेम टाइम पर सेम शो आते हैं, लाइव आते हैं दोनों के दोनों, रेसलिंग शो है दोनों के दोनों। एंड गाइज NXT हार रही है AEW से, सो एज को लाके जिताया जाएगा, शायद जीतेगी NXT, देखते हैं अब जब रिजल्ट आएंगे रेटिंग्स के। तो एज किसको चूज करेगा? Finn Balor के बहुत ही कम चांस है, टेन परसेंट चांस है, ड्रू मैकिंटायर के अराउंड फोर्टी परसेंट चांस है, एंड रोमन रेंस के सबसे ज्यादा चांस मुझे लग रहे हैं फिफ्टी परसेंट, क्योंकि हील वर्सेस फेस बहुत ही अच्छा होगा अगर ये मैच हुआ रेसलमेनिया में। सो यस, आपको भी तीन ऑप्शन मिल गई है। कमेंट्स में बताओ किसके साथ आप देखना चाहते हो एज का मैच रेसलमेनिया में। अगर यहाँ तक आ गए हो सब्सक्राइब मार देना चैनल को, नोटिफिकेशन बेल जरूर ऑन कर देना, एंड लाइक मार के अपनी अटेंडेंस तो आप लोग।